Hello friends, welcome to my channel A1 Tasty Foods. और आज मैं बनाने जा रही हूँ रबड़ी। रबड़ी को आप किसी भी स्पेशल ओकेशन में बना सकते हैं और इसे बनाना बहुत ही आसान होता है। रबड़ी बहुत ही कम इंग्रेडिएंट में बनता है और यह खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो चलिए रबड़ी की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। यहाँ मैंने एक कढ़ाई ले ली है। कढ़ाई मैंने थोड़ी बड़ी सी ली है। इसमें थोड़ा सा मैं घी चारों तरफ लगा रही हूँ ताकि जब मैं रबड़ी बनाऊँगी तो इसमें चिपकेगा नहीं। और डेढ़ Litre मैंने यहाँ फुल क्रीम दूध लिया है, तो इसे डाल देते हैं कढ़ाई में। गैस मैंने ऑन कर दिया है और गैस का फ्लेम मैंने अभी हाई रखा है और इसको एक उबाल आने का पहले वेट कर लेते हैं। तो देखिए इसको बीच बीच में मैं लगातार इसे चलाती रही हूँ और ये उबाल भी आना शुरू हो गया है। तो इसी तरह से लगातार 10 मिनट पहले उबाल लेंगे इसे और लगभग 10 मिनट हो चुके हैं। ये देखिए इसमें मलाई भी आना शुरू हो गई। तो ये जो मलाई है इसको हम किनारे करते जाएंगे। तो जितनी बार मलाई आती जाएगी इसको किनारे करते रहना है इसी तरह से। और फिर बीच में भी हम लगातार चलाते रहेंगे। तो लगातार 2-3 मिनट के अंदर मलाई आती रहेगी तो इसको हम साइड करते रहेंगे। ये देखिए फिर से मलाई आनी शुरू हो गई है, तो इसे भी फिर हम साइड कर लेंगे इस तरह से। तो इस तरह से सारे मलाई हम इस तरह से हटाते रहेंगे और साइड करते रहेंगे। और दूध मैंने यहाँ डेढ़ Litre लिया है। अब जब तक ये दूध हमारा 300 ग्राम के लगभग नहीं रहेगा तब तक हम इसे चलाते रहेंगे। हमें दूध को डेढ़ Litre से 300 ग्राम तक करना है। तो इसी तरह इसमें मलाई आती रहेगी तो इसे हटाते रहेंगे। गैस का फ्लेम मैंने अभी मीडियम कर दिया है क्योंकि थोड़ा सा ये दूध गाढ़ा होना शुरू हो गया है, तो इसको मैंने अभी मीडियम कर दिया है। मीडियम फ्लेम पे है हमारा गैस का फ्लेम। और ये देखिए इस तरह मलाई आती जाएगी, इसे हटाते रहना है। हर 2-3 मिनट के अंदर आती रहेगी। और दूध देखिए काफ़ी गाढ़ा हो गया है अभी, तो ये इसको बीच में लगातार चलाते भी रहना है। तो दूध हमारा अब देखिए 300 ग्राम के लगभग रह गया है, तो इसे थोड़ा मलाई हटा देते हैं और इसमें हम अब चीनी ऐड कर देंगे। तो यहाँ मैंने 2 चम्मच के करीब चीनी ली है, आप चाहे तो कम ज़्यादा कर सकते हैं। और चीनी घुलने तक इसे हम चलाते रहेंगे। और साथ ही साथ मैंने यहाँ आधी छोटी चम्मच इलायची पाउडर ली है, तो इसे भी डाल देते हैं और अच्छे से इसमें मिक्स कर देते हैं। और चीनी और इलायची को अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम। और देखिए चीनी और इलायची अच्छे से मिक्स हो गई, चीनी घुल गई। अब गैस का फ्लेम हम बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं।
तो इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं अभी। और करीब एक घंटा हो गया है और ये अच्छे से ठंडा भी हो गया है। तब इसके किनारे हम इस तरह से खुरच लेते हैं और इसे निकाल के इसको दूध में मिलाएंगे। हमारी ये Lacchedar Rabri देखिए बनके तैयार है। काफ़ी ज़्यादा लंबे लंबे लच्छे हुए हैं। तो इसको निकाल के दूध में इस तरह से डाल देंगे। तो सारे लच्छे इस तरह से निकाल लेंगे। और मैंने सारे लच्छे ऐसे से निकाल लिए हैं, उसको दूध में मिला दिया है। इसको थोड़ा सा हम मिक्स भी कर लेते हैं इस तरह से। तो इसको अच्छे से मिक्स करके बाउल में निकाल लेंगे। और ये देखिए हमारे Lacchedar Rabri तैयार है। काफ़ी लंबे लंबे लच्छे इसमें आए हैं। देखिए कितने अच्छे से ये लच्छे आए हैं। और इसमें थोड़ा सा मैं पिस्ता डाल देती हूँ। तो थोड़ा सा मैंने पिस्ता लिया, इसके ऊपर डाल देते हैं। थोड़ा सा बादाम है, इसको भी मैंने पतले पतले काट के डाल रही हूँ। आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। और ये हमारी Lacchedar Rabri बनके तैयार है। खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। हाँ, थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है, लेकिन जिसे बनाना भी बहुत ही आसान होता है। तो कैसी लगी मेरी आज की ये रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताएं और लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.